जिंदगी की तलाश में हम।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त RK and welcome to my YouTube channel. Last week में बहुत सारा कमेंट आया है जो irig irig एक्चुअली किस पर्पज में ये यूज होता है। बहुत लोग बोलते हैं, बहुत लोग, मैं तो देखा था कुछ लोग ऐसे बताया है कि irig में डायरेक्ट आप माइक्रोफोन कनेक्ट करके आप गाना रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, डायरेक्ट आप guitar भी कनेक्ट करके रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, ऐसा कुछ लोग ने बताया है। लेकिन मैं ऐसे कुछ बताने वाला नहीं हूँ। ये सिर्फ वीडियो बनाने के लिए मैं लिया और मैं उसको यूज किया और इसमें से मुझे जो रिजल्ट मिला मैं आज यही बताना जा रहा हूँ। तो इसका मेन पर्पज क्या है आज ये वीडियो में मैं पूरा बताने वाला हूँ। तो वीडियो एंड तक देखते रहिए, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और ज़रूर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ, इसमें थोड़ा देख लेंगे। इसमें क्लियरली लिखा है, इसमें एक चीज क्लियरली लिखा है, plug your guitar into your iPhone, iPod, iPad and rock out. Clearly लिखा है प्लग your guitar. आप फोटो देखेंगे तो लिखा है। और इसके नीचे ना जो guitar, जो बेस guitar जो लोग बजाते हैं उनका पेडल भी रहता है, बूस्ट करता है। तो ये और ये और ये, इसमें कुछ भी फर्क नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं। इसको ओपन करता हूं, ये है ना, ये मेड इन चाइना वाला है और इसका भी और एक अच्छा खासा ब्रांडेड वाला आ रहा है, वो ब्रांड का बारे में मैं बाद में बात करूंगा आपको। ये हो गया आपका irig का। आपको इसको क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं, irig मैं तो बोलूंगा ये एक स्प्लिटर है अथवा ये, और ये जो साउंड अडाप्टर है ना, इसको मैं बोलूंगा अडाप्टर है। इसमें, इसमें अथवा इसमें अथवा इसमें, देखिए मेरा पास कितना है, अथवा इसमें ये स्प्लिटर और ये मेरा पास ये चार स्प्लिटर है और भी एक है कहीं पर रखा हूं। ये और इसमें ना कुछ भी फर्क नहीं है। ये मान लीजिए सिंपल है, हमको स्प्लिटर जैसा यूज करता है बस। इसमें हम डायरेक्ट कंडेंसर माइक यूज करके हम रिकॉर्ड नहीं कर पाएंगे लैपटॉप या Mobile पे। ये सिर्फ एक अडाप्टर है, साउंड अडाप्टर जैसा है ना, ऐसे एक अडाप्टर एक स्प्लिटर जैसा है, सेम ही है और इसमें कुछ नहीं है। लेकिन इसको यूज करने के लिए हमें आइदर एक ऑडियो mixer चाहिए, नहीं तो एक ऑडियो इंटरफेस चाहिए, नहीं तो हमें एक फैंटम पावर चाहिए, नहीं तो हमें V8 का साउंड कार्ड जैसे V8 वाला बड़ा साउंड कार्ड चाहिए। तो इसमें आज मैं ऑडियो टेस्ट करके दिखाऊंगा। मेरा पास है ये तो आपका जान पहचान वाला ऑडियो mixer 4 चैनल वाला, एम एक्स का ऑडियो mixer है। तो इसके साथ मैं आज iRig का, आज मैं ये कोई भी स्प्लिटर यूज करने वाला नहीं हूँ, इसमें ये कोई भी स्प्लिटर मैं यूज करने वाला नहीं हूँ। आज मैं ये iRig के साथ ऑडियो mixer को, ऑडियो mixer से iRig का हेल्प लेके Mobile या लैपटॉप में आप कैसे रिकॉर्ड करते हैं आज मैं ये दिखाऊंगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स चलिए फटाफट मैं इसको कनेक्ट कर देता हूं और मैं आपको अभी दिखाता हूं, इसमें ऑडियो टेस्ट करके लाइव आपको दिखाता हूं। ये हो गया हमारा ऑडियो mixer. ये ऑडियो mixer के बारे में मैं तो बहुत सारा वीडियो बनाया हूं और इसके बारे में कुछ बताने वाला नहीं हूं, आप मेरा डिस्क्रिप्शन में देखिए, इसका लिंक सब दिया हूं। ये कंडेंसर माइक से जो एक्सएलआर केबल आया है, ये एक्सएलआर केबल को मैं ऑडियो mixer में लगा दिया, तो अभी हमारा माइक काम करेगा। अभी क्या करेंगे, ये ऑडियो mixer से आउटपुट लेंगे। क्यों आउटपुट लेंगे, हमको रिकॉर्डिंग करने के लिए आउटपुट लेना है। तो ऑडियो mixer में जो ऊपर वाला जैक है ना, उसमें से हमें आउटपुट लेना है। आपको अगर इसी mixer में ट्रैक प्ले करना है तो नीचे वाला में और एक 3.5 एम एम का ऐसे वाला केबल, ऑक्स केबल कनेक्ट करके इसमें भी आप ट्रैक प्ले कर सकते हैं। मैं क्या किया हूं, अभी सिर्फ आपको ऑडियो टेस्ट करके दिखाऊंगा ये iRig के साथ। तो इसीलिए क्या करेंगे, इसमें मैं सिर्फ आउटपुट लिया। तो आउटपुट ले, लेने के बाद ये जो 3.5 एम एम का पिन है ना, इसको क्या करेंगे, यही होता है। देखो इसको आप डायरेक्ट लैपटॉप और Mobile पे कनेक्ट करके रिकॉर्ड करेंगे ना, इसका क्वालिटी थोड़ा इतना अच्छा नहीं आता है। तो इसीलिए क्या करते हैं लोग, मैं हमेशा बताया हूं, इसके लिए एक साउंड अडाप्टर, ऐसे अडाप्टर नहीं तो ऐसे स्प्लिटर, इसको अडाप्टर भी बोलते हैं, स्प्लिटर भी बोलते हैं, ऐसे स्प्लिटर ये लोग यूज करते हैं, करके रिकॉर्डिंग करते हैं। और कुछ लोग क्या करते हैं, और एक ऑप्शन है, आपने ये iRig के साथ रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो ये, ये साउंड स्प्लिटर, ये iRig में कोई भी फर्क नहीं है। मैं सिंपल बोल रहा हूं, आप लोग आपको कंफ्यूजन कर रहे हैं, अब मैं प्रैक्टिकली बोल रहा हूं साहब, जो भी वीडियो बनाया हूं प्रैक्टिकली बोल रहा हूं। अगर मेरा पर भरोसा है, मेरा बात पर भरोसा है, आप मान लीजिए ये और इसमें कोई भी फर्क नहीं है। ये 150 रुपीज में, 200 रुपीज में मिलता है, ये लोकल लिया तो 700, 750, 450 लेता है, लेकिन ब्रांडेड लिया तो भाई 3000 से ऊपर होगा। तो ये इसका कॉस्ट में है ना, एक ब्रांडेड वाला कॉस्ट में ये, ये ऑडियो mixer मिल जाता है। तो आप वो ब्रांडेड वाला भूल जाइए। कुछ वीडियो में देखा था लोग बोल रहे हैं मैं तो यूज नहीं किया वो ब्रांडेड वाला, और इसमें कोई ज्यादा फर्क नहीं है, 19-20 का फर्क होता है करके बोल रहे थे बस। तो मैं यूज नहीं किया, मैं झूठ नहीं बोलूंगा।
तो आज इसमें अभी हम ऑडियो टेस्ट करेंगे। तो अभी क्या हुआ, हम mixer से mixer से आउटपुट लिए हैं। mixer से आउटपुट लेके पहले वीडियो में मैं बताया था, ये पिन के साथ आप ये 3.5 पॉइंट mm जैक को मैं क्या करता था, ये साउंड अडेप्टर के साथ ये माइक्रोफोन ऑप्शन में कनेक्ट करके इसको डायरेक्ट अगर लैपटॉप में कनेक्ट किया जाता था, रिकॉर्ड करता था तो लैपटॉप में कर देता था, और Mobile में मैं यही फार्मूला करके Mobile पे अगर रिकॉर्ड करता था तो मैं क्या करता था, ओटीजी लगा के इसको Mobile में लगा देता था। लेकिन आज हम लैपटॉप में करेंगे तो अभी क्या हुआ भाई, देखिए कुछ भी नहीं, ये साउंड अडेप्टर के जगह में हम ये iRig लगाएंगे। लेकिन iRig लगाने के लिए देखिए यहाँ पे ये है ना, ये जो पिन है ये छोटा है और ये बड़ा है, तो आपको ऐसे एक 6.5 इसको शायद बोलते हैं, हाँ ये वाला आपको एक पिन लेना पड़ेगा। तो ताकि इसको क्या करेंगे, इसमें लगा देंगे और इसको हमने लगा दिया और इसको अभी हम लैपटॉप में लगा देंगे। चाहे तो इसको भी आप Mobile पे लगा सकते हैं। मैं आपको लैपटॉप में टेस्ट करके दिखाऊंगा, तो अभी देखेंगे इसका वॉइस क्वालिटी कैसे आ रहा है। तो मैं mixer को ऑन कर देता हूं। मैं लैपटॉप में ऑडासिटी में आपको वॉइस टेस्ट कर रहा हूं। ऑडियो mixer के साथ इसको हम यूज करेंगे तो कोई भी हम guitar भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, वोकल भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, क्यू भी कीबोर्ड भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। और ऑडियो mixer के साथ हम इसको इसीलिए मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि हम सिंगिंग करके मैं आपको ऑडियो टेस्ट करके दिखाऊंगा ताकि आपका वॉइस क्वालिटी आपको पता चल जाएगा। इसका क्लैरिटी भी थोड़ा अच्छा रहता है एक्चुअली। लेकिन इसके लिए, इसको चलाने के लिए हमको ऑडियो mixer चाहिए, नहीं तो एक ऑडियो इंटरफेस चाहिए, नहीं तो एक V8 का साउंड कार्ड चाहिए, नहीं तो हमको एक फैंटम पावर सप्लाई जरूरत पड़ेगा। आज हम इसमें ऑडियो mixer के साथ मैं कनेक्ट किया हूं। अभी और एक बार आपको लाइव दिखा देता हूं। देखिए ऑडियो mixer के जो कंडेंसर माइक है मैं इसमें ऑडियो mixer में कनेक्ट दिया हूं और इसमें से आउटपुट लिया हूं ऑक्स केबल, और ये आउटपुट क्या किया हूं, ये आउटपुट को देखिए ये पिन के साथ, क्योंकि ये 3.5 mm का पिन इसमें नहीं जाता है, तो ये वाला एक 6.5 शायद बोलते हैं इसको, 6 mm का, तो इसको मैं कनेक्ट किया और इसके साथ iRig को कनेक्ट कर दिया। और इसको लेके मैं लैपटॉप में जहां हेडफोन का ऑप्शन दिया गया है इसमें मैं कनेक्ट कर देता हूँ, कनेक्ट कर देता हूँ। देखिए अभी तक जो भी वॉइस मैं रिकॉर्ड कर रहा था ये बोया माइक में रिकॉर्ड कर रहा था, अभी मैं बोया माइक निकाल देता हूँ ताकि उसके बाद मैं लैपटॉप में मेरा जो वॉइस है आप लोग लैपटॉप में सुनेंगे। देखिए ये जो वॉइस आपको सुनाई दे रहा है, मैं स्क्रीनशॉट भी आपको दिखा रहा हूँ। ऑडासिटी में मैं ये गाना रिकॉर्ड, ये ऑडियो टेस्ट आपको दिखा रहा हूँ। ये इको इफेक्ट से आपको पता चल रहा होगा कि ये mixer का थ्रू आ रहा है इको इफेक्ट, तो लाइव में रिकॉर्ड करके आपको दिखा रहा हूँ। तो ये हो गया, यही फॉर्मूला हमें ये स्प्लिटर इको थोड़ा ऑफ कर देता हूँ, ऑफ कर दिया। अभी देखिए ये साउंड अडैप्टर स्प्लिटर का जो काम है ये iRig का सेम काम है। Home studio setup setup के लिए आप बिल्कुल उसको खरीदे ही है मत, यही हो गया। और इसका अगर लगाया है तो हम लोगों ने, तो मैं थोड़ा उसको दो लाइन गुनगुना के भी आपको दिखा देता हूँ।
जिंदगी की तलाश में हम ला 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 ला।
तो फ्रेंड्स मैं जैसे बोला, ये हमारा सिंगिंग के लिए, हमारा Home Studio Setup के लिए बिल्कुल ये हमको ज़रूरत ही नहीं है। क्यों भाई इसको 400 से लेके 700 तक एक जो मैं लोकल का बोल रहा हूँ मिलेगा, इसको क्यों लेंगे बोलिए? हमारा कुछ एक्स्ट्रा इसमें यूटिलाइज नहीं है तो क्यों लेंगे? अगर डेढ़ सौ दो सौ रुपया में ये मिलता है तो हम क्यों इसको लेंगे? बिल्कुल नहीं चाहिए। अगर इसका एक ब्रांडेड आता है थ्री थाउजेंड रुपीज़, उसको भी क्यों खरीदना बोलिए? अगर थ्री थाउजेंड रुपीज़ में हमें एक एम एक्स जैसे mixer, ऐसे mixer मिलता है थ्री थाउजेंड में, तो ये सिर्फ लेके क्या करेंगे भाई? इसमें ना हम लाइव सिंगिंग कर सकते हैं, इसमें ना इको है, कुछ भी नहीं है। तो हाँ, ये आप बिल्कुल लेने के लिए आप भूल जाइए, ये इसको हमको कुछ भी नहीं, जरूरत नहीं है। ओनली गिटारिस्ट, देखिए इसमें फोटो भी लगाया है, guitar guitar guitar, ये सिर्फ बनाया गया है guitar के लिए। मैं तो बोलूंगा जो बेस्ट guitar है इसमें काम करता है, बाकी जो guitar है इसमें डायरेक्ट आप लगाएगा तो बिल्कुल काम नहीं करेगा। तो आप इसके बारे में अगर इसको ले लिया तो ठीक है, तो आप स्प्लिटर जैसे, साउंड अडैप्टर जैसे आप यूज कीजिए इसको, और कुछ इसका कुछ खासियत कुछ भी नहीं है, नहीं ना तो इसका कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स है, ना तो एक्स्ट्रा कुछ खासियत है, कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ हम दूसरा भाषा में इसको बोलेंगे तो ये एक साउंड स्प्लिटर है, साउंड स्प्लिटर जैसा है, नहीं तो साउंड अडैप्टर जैसा है, सेम है। इसमें हम डायरेक्ट कुछ भी नहीं कर पाएंगे इसमें। फ्रेंड्स मेरे को उम्मीद है ये वीडियो आपको अगर जो भी डाउट था iRig के बारे में, ये डाउट आपको क्लियर हो गया होगा। मैं प्रैक्टिकल इसको आपको ऑडियो टेस्ट करके भी दिखाया। मिलेंगे और एक बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।